नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है NCERT के इस लाइव इंटरेक्टिव सेशन में। मैं सृजन राजपूत हूं और आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 के माध्यम से। इसके साथ आप ये भी जान लें कि 10 के माध्यम से जब आप हमें देख रहे हैं तो ये कक्षा 10 के बच्चों के लिए सत्र रहेगा हिंदी का। हिंदी के आज के इस सत्र में हम सीखेंगे सूरदास के पद। हम सभी सूरदास जी को जानते हैं और उनकी पदों की जो ये संरचना है, ये जो रचना है, उसे भली भांति परिचित है। लेकिन सूरदास जी की जब हम पदों को जानना शुरू करते हैं, उनके रस में डूबते हैं, तो आप जानते हैं कितनी खूबसूरती कि उनके गद्य में, उनके पद्य में हमें जानने को मिलती है। ऐसे में बहुत खास ये चैप्टर है, या मैं कहूँ कक्षा 10 के बच्चों के लिए एक एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो ये चैप्टर अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ज़रूर आपके मन में इस इस सत्र से संबंधित या फिर इस किताब के चैप्टर से संबंधित कई प्रश्न होंगे तो आप बेझिझक उनसे उन्हें हमसे साझा कर सकते हैं। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा फ़ोन नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, ये है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ, या फिर आप हमें मेल लिख सकते हैं D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। तो ये माध्यम है जिनके जरिए आप अपने प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। आपकी प्रतिक्रियाओं और सुझावों को भी हम आमंत्रित करते हैं। तो चलिए इस पाठ्य को कक्षा 10 के बच्चों के लिए सूरदास के पदों को जानना शुरू करते हैं और हमारे साथ एक्सपर्ट हैं sir Ashish Kumar, sir department of language ex JPF है NCERT नई दिल्ली से। सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
तो सर जब हम सूरदास जी को जानना शुरू करते हैं या फिर इस पाठ के दृष्टिकोण से ही देखा जाए तो क्या उनके पदों की खासियत है, या फिर कहें कि उस युग के जो रस थे उनमें से किस रस में सूरदास जी की रचनाएं पाई जाती हैं?
दरअसल हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास में जो 1350 से 1650 का समय जो है वो भक्ति काल के नाम से जाना जाता रहा है।
हम्म जी।
तो भक्ति काल में दो शाखाएं बटी, जिसमें एक तरफ निर्गुण रहे, एक तरफ सगुण रहे।
हम्म।
निर्गुण में हमने देखा कि संत कवि हैं, सूफी कवि हैं, उनकी वाणियां चलती रहीं, कबीरदास जी आए, काफ़ी अच्छा मतलब दोहों के माध्यम से, चौपाइयों के माध्यम से निर्गुण काव्यधारा बहती रही।
हम्म। जी।
वहीं अगर हम सगुण काव्यधारा की तरफ देखते हैं तो हम पाते हैं कि इसमें प्रेम की जो है धारा वो सगुण हो जाती है, यानी कि किसी ईश्वर भक, ईश्वरीय भक्ति की तरफ हम ध्यान ले जाते हैं।
हम्म।
तो इसको हमें दो भागों में देखते हैं, एक तरफ है राम भक्ति काव्यधारा और एक तरफ है कृष्ण भक्ति काव्यधारा।
ठीक है। हम्म।
तो हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि राम भक्ति काव्यधारा में हम तुलसी को बहुत अच्छा एक स्थान पर पाते हैं, उनके ही आसपास पाते हैं कि पूरी राम भक्ति लगभग तुलसी के आसपास ही हम गुजरते हुए देखते हैं।
हम्म।
वहीं अगर हम कृष्ण भक्ति काव्यधारा को देखते हैं तो हम पाते हैं कि कृष्ण भक्ति काव्यधारा में दो लोग आते हैं मुख्य रूप से, एक है मीरा, एक है सूरदास।
जी। हम्म। जी।
जबकि हम सूरदास को अगर एक विशेष रूप में देखें तो वात्सल्य का जो एक नमूना है कि वात्सल्य किस तरीके से प्रस्तुत किया जाए काव्य में, वह हमें सूरदास उससे इससे बेहतर उदाहरण हमें मिल ही नहीं सकता है सूरदास से बेहतर कि किस तरीके से पूरा वात्सल्य का रस जो है, पूरी भक्ति ही उनके वात्सल्य के आसपास घूमती रहती है और उसके बाद श्रृंगार का जो रूप देखने को मिलता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
श्रृंगार में भी हम देखते हैं कि जब श्री कृष्ण वृंदावन से मथुरा चले जाते हैं तो हम देखते हैं कि वियोग श्रृंगार किस तरीके से पूरे काव्य का काव्य को एकदम जकड़ लेता है और काव्य उसी के इर्द गिर्द घूमता रहता है।
जी।
तो हम पाते हैं कि सूरदास के जो दोहे हैं या जो पद हैं, मूल रूप से जो पद हैं, जो छंद कविताएं हैं, उनमें हम देखते हैं कि मूल रूप से हम देखते हैं उनकी कविताओं में सूर सागर है, सूर सारावली है, साहित्य लहरी है, जिसमें सूर सागर में हम पाते हैं कि भ्रमर गीत हैं।
हम्म। हम्म।
भ्रमर गीत दरअसल क्या है कि एक समय आता है जिसमें श्री कृष्ण मथुरा से वृंदा वृंदावन से मथुरा चले जाते हैं और वहां पर उद्धव जाके उनको संदेश पहुंचाते हैं कि गोपियां जो हैं योग के रूप में योग करने लगे।
जी। हम्म।
तो यहाँ पर हम पाते हैं कि वियोग का जो रस हम देखते हैं सूरदास की कविताओं में, वो स्पष्ट रूप से उनकी कविताओं में यहाँ पर भ्रमर गीत के माध्यम से प्रस्तुत होता है। यही हम देखते हैं कि सूरदास की जो भाषा है ब्रज भाषा, क्योंकि जो क्षेत्र पड़ता है दिल्ली से मेरठ और वृंदावन का जो क्षेत्र है, तो ये ब्रज भाषा के लिए जाना जाता रहा है हमेशा से। ब्रज का जो विकसित रूप है वो वहीं पाया जाता रहा है। तो हम पाते हैं कि सूरदास की भाषा जो है ब्रज ही है, उनके सारे पद जो हैं ब्रज भाषा में ही पाए जाते हैं।
हम्म।
तो हम देखते हैं, इसी प्रकार हम देखते हैं कि सूरदास का जो समय रहा चौदह सौ अठहत्तर से सेवेंटी एट से इनका जन्म हुआ सीही, जो दिल्ली के पास में एक जगह है।
हम्म।
ऐसा मानते हैं कि एक सीही में ही इनका जन्म हुआ और उसके बाद पंद्रह सौ तिरासी में पारसौली नामक जगह पर इनकी मृत्यु हो जाती है। इस समय में ही उन्होंने इतने सारे पद की रचना की कि वात्सल्य और श्रृंगार के, हम अगर वात्सल्य और श्रृंगार की बात हो जाती है, वात्सल्य की मूल रूप से अगर बात होती है, तो हम सीधे सीधे सूरदास का ही नाम लेना पसंद करते हैं।
हम्म। जी।
तो अब हम देखते हैं कि भ्रमर गीत वास्तव में है क्या। तो ये इमेज के माध्यम से हम देखते हैं कि यहाँ पर गोपियां हैं एक तरफ, एक तरफ उद्धव हैं और जो बीच में आप देख पा रहे होंगे एक भ्रमर है यानी भंवरा है।
हम्म।
तो जब उद्धव कृष्ण का संदेश लेकर जाते हैं वृंदावन में, तो गोपियां उनसे संवाद करने आती हैं। तो उस समय पे एक भंवरा आ जाता है बीच में, तो गोपियां भंवरे को भंवरे को संबोधित करते हुए बोलती हैं, ना कि सीधे श्री कृष्ण को संबोधित करते हुए बोलती हैं। तो इसलिए इस गीत को जो ये जो गीत का प्रकार है उसको भ्रमर गीत कहा गया, जो कि सूर सागर के अंतर्गत पाया जाता रहा है। इसमें गोपियां अपनी बात को कहने के लिए भंवरे का सहारा लेती हैं, इसलिए इसे भ्रवर गीत कहा जाता है। तो चलते हैं हम अब पद को देखते हैं, अपने पहले पद से शुरू करते हैं भ्रवर गीत के।
जी।
ऊदो तुम हो अति बड़ भागी। अब देखिए यहाँ पर जब उद्धव आ जाते हैं मथुरा से वृंदावन में गोपियों के पास में, तो वो गोपियां कह रही हैं कि उद्धव तुम हो अति बड़ी भागी, यानी बड़ी भागी का तात्पर्य है भाग्यशाली। अब ये इसलिए कह रही हैं क्योंकि उद्धव जो है वो निरंतर रूप से कृष्ण के पास रहते हैं और उनका ही संदेश लेकर आए हैं, उनको कृष्ण के पास रहने का मौका प्राप्त होता है, इसलिए ये जो है डायरेक्ट कह रही हैं कि उद्धव तुम हो अति बड़ी भागी, यानी उद्धव तुम्हारे तुम्हारे तो भाग्य बहुत अच्छे हैं, तुमको श्री कृष्ण के पास रहने का अवसर प्राप्त होता है। अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। अब वो कह रहे हैं कि तुम श्री कृष्ण के पास रहते हुए भी तुम उनके प्रेम के बंधन में नहीं बन पाए हो। गोपियां अपने प्रेम को उत्कृष्ट दिखाने के लिए बोल रही हैं कि तुम श्री कृष्ण के साथ रहते रहते भी श्री कृष्ण के प्रेम में नहीं बन पाए हो, यानी इतने नजदीक रहते हुए भी तुम श्री कृष्ण का प्रेम पाने में असफल रहे हो, ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़े भाग्य की बात है। उसके बाद कह रही हैं, पुर इन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी। वही अब यहाँ पर ये उदाहरण देते हुए कह रही हैं, अभी उन्होंने एक व्यंग कसते हुए कह दिया कि तुम बहुत भाग्यशाली हो, श्री कृष्ण के पास रहकर भी तुम उनके प्रेम में नहीं, प्रेम के उस बस में नहीं आ पाए हो। मतलब पूरे उसी तरह से जिस तरह जो कमल का पत्ता होता है वो पानी में रहते हुए भी पानी की एक भी बूंद से मतलब अछूता रहता है, जैसे ही उस पर पानी की एक भी बूंद गिरती है वह बूंद अलग हट जाती है।
हम्म।
तो वही उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि तुम श्री कृष्ण के पास रहते हुए भी उनके प्रेम को नहीं पा पाए हो, यानी जो जल की बूंद है वो पत्ते पर गिरती है और पत्ते पत्ते से तुरंत बाहर चली जाती है। उसके बाद वो कहते हैं, ज्यो जल माही तेल की गागरी बूंद न ताको लागी। वो फिर से एक और उदाहरण देते हुए कहती हैं कि जिस प्रकार तेल की जो गगरी है जो तेल से भरी रहती है उस पर पानी की एक भी बूंद नहीं लग पाती है, यानी जैसे ही पानी की एक भी बूंद जाती है वो तेल के माध्यम से नीचे चली जाती है।
जी।
तो इसी प्रकार से वो फिर से उसी बात को दोहराती है कि नहीं, तुम श्री कृष्ण के पास रहते हुए भी तुम उनके प्रेम को नहीं पा पाए। उसके आगे लिखते हैं सूरदास जी, प्रीति नदी में पाँव न बख्यो दृष्टि न रूप पगारी। तो इसमें कह रहे हैं कि तुम नदी के पास में रहते हुए भी नदी में तुम्हारा पाँव नहीं जा रहा है और ना ही तुम नदी के आ, मतलब नदी में अपने शक्ल को देख पा रहे हो, यानी जो प्रेम के रूपी प्रेम की जो नगरी है श्री कृष्ण की, वहां पर रहते हुए भी तुम उसके आ, नदी रूपी जो प्रेम है उसमें तुम्हारे ना पैर जा रहे हैं ना ही तुम्हारी उसमें शकल देख पा रही हूँ, यानी कि बहुत ही दूर है।
हम्म। जी।
उसके बाद सूरदास के माध्यम से कहा जा रहा है, सूरदास अबला हम भोरी गुर चाटी जिहू पागी। अब यहाँ पर गोपियां सूरदास के माध्यम से कह रही हैं कि हमारी जो प्रेम है इनके कृष्ण के प्रति, वह इस तरीके से है कि गुड़ पर जो जब चींटियाँ जाती हैं तो लगातार गुड़ का सेवन करती रहती हैं, यानी कि श्री कृष्ण का प्रेम का लगातार सेवन करती रहती हैं, करती रहती हैं और उसी प्रेम में डूब जाती हैं। हम देखते हैं कि गुड़ में जब कोई चींटी जाती है तो गुड़ को खाती रहती है, खाती रहती है और फिर उसी में चिपक कर मर जाती है। तो यही उन्होंने प्रदर्शित करने का कार्य किया है कि चींटी जो है वो गुड़ में जाकर जिस प्रकार से चिपक कर मर जाती है खाते खाते, वह उसी प्रकार गोपियाँ भी श्री कृष्ण के प्रेम में लीन होकर, श्री कृष्ण प्रेम में लीन होती ही चली जा रही हैं, होती ही चली जा रही हैं और उसमें जाकर डूब जाती हैं।
जी, अति सुंदर व्याख्या सर। और बच्चों आप भी देख रहे हैं कि किस तरह सूरदास के पदों की सुंदरता से आज हम रसभोर हुए हैं और जान पा रहे हैं कि ब्रज भाषा में जो उनकी रचनाएँ हैं। अब कहिए कि ब्रज की भाषा और ब्रज की होली दोनों ही अपने आप में इतनी खूबसूरत, इतनी मशहूर क्यों है? क्योंकि उनमें सब छुपा है, चाहे वो भक्ति रस हो, वात्सल्य रस हो। और वहीं देखिए ना, एक तरफ गोपियों का व्याख्यान देखिए कि वो तंज कस रही हैं, एक एक पंक्ति में वो अपने आप को ऊपर बता रही हैं तो दूसरी पंक्ति में ऐसे वो उदाहरण प्रस्तुत कर रही हैं जिसके जरिए जो है ना एक रस्म वातावरण सा जो है इस सत्र के माध्यम से हम देख पा रहे हैं। आगे बढ़े तो इस सूरदास के पदों को और जानते हैं और सर नेक्स्ट जो पद है उसके बारे में भी आपसे जानना चाहें।
जी बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जिस प्रकार से कृष्ण की जो नगरी है, जिसको नंद नगरी और यानी कि जो क्षेत्र है वृंदावन का, मथुरा के आसपास का, वहाँ हम पाते हैं कि होली भी जिस तरीके से खेली जा रही है उसमें सारे ही रंग दिख जाते हैं, वात्सल्य का एक पूरा रूप दिखता है। वही हम सूरदास के पदों में भी पाते हैं कि कृष्ण की जो लीलाएँ हैं वो निश्चित रूप से स्पष्ट रूप से ब्रज भाषा के माध्यम से सूरदास के पदों में स्पष्ट सामने आती है। तो अब हम अगला पद देखते हैं। मन की मन ही मांझ ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे ऊधो नाही परत कही। अब वो कह रहे हैं कि मन में जो हमारे बस गया है वो मन के अंदर ही है, उसे किसी तरीके से व्यक्त करना बहुत ही कठिन काम है। कहिए जाए कौन पे उद्धव ना ही परत कही। अब वो कह रहे हैं कि उद्धव तुम आ तो गए हो कृष्ण का संदेश लेकर, लेकिन तुमसे हम अपने मन की बात कैसे कहें, यह कहना बहुत ही कठिन कार्य है, क्योंकि जिससे आप प्रेम कर रहे हैं गोपियां श्री कृष्ण से, उनके सामने तो वो अपनी पूरी बात कहने के लिए तैयार हैं, लेकिन उनके जो संदेश लेकर आ रहे हैं उद्धव, उनकी उनके सामने उस बात को कहना बहुत ही कठिन है। अवधि आधा, आधार आस आवन की तन मन विथा सही। अब वो कह रहे हैं कि उनके आगमन के, उनकी आगमन की खबर जब हमको मिली थी तब हमको लगता था कि इस मन की व्यथा जो है थोड़ी कम होगी, लेकिन जब उद्धव तुम अपना संदेश लेकर आए हो और तुमने बताया कि वो नहीं आ सकते हैं, तो हमारे मन की व्यथा और अधिक बढ़ती ही जा रही है। यानी कि वो ये कहना चाह रही हैं कि जब श्री कृष्ण के आने की खबर उनको मिलती है कि श्री कृष्ण आएंगे और नहीं आते हैं, तो उनके मन में जो भाव आता है कि नहीं अब आने ही वाले थे, अब नहीं, अब नहीं आ पा रहे हैं, तो उनके मन में ये भाव आ जाता है कि नहीं अब तो व्यथा बहुत ही बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती ही जा रही है।
हम्म।
उनके मन हृदय यानी बहुत ही व्यथित हो गया है।
जी।
अब इन जोग संदेशन सुन सुन बिरहन बिरह दही। अब वो कह रहे हैं कि ये जो वियोग का संदेश तुम लेकर आए हो कि श्री कृष्ण अभी नहीं आ सकते हैं, इसने हमारे हृदय को, मतलब हृदय में आग रूपी जो विरह की अग्नि है उसको जागृत कर दिया है। और तुम जो योग का संदेश लेकर आए हो कि योग, योग में ध्यान लगाएं, श्री कृष्ण का जो संदेश है कि योग में ध्यान लगाएं, उससे हमारे हृदय की व्यथा और अधिक बढ़ती जा रही है। चाहती हुती गुहारी जितन ही ते उत्ते धार बही। अब वो कह रहे हैं कि जहां से हमें आ, मतलब प्रेम की प्राप्ति होनी थी, यानी कि जो रक्षा का भाव था कि प्रभु श्री कृष्ण आएंगे और वो बोलेंगे कि अब हम साथ रहेंगे, तो वहीं पर, वहीं से जहां से उनको रक्षा का भाव प्राप्त होना था, वहां उन्हें कहीं ना कहीं एक अभाव सा प्रतीत हो रहा है कि श्री कृष्ण नहीं आए और उन्होंने योग का संदेश भेज दिया कि योग उनसे ध्यान हटाकर, प्रेम से ध्यान हटाकर योग की तरफ जाएं। तो उनको ऐसा लग रहा है कि अब जहां से उनकी रक्षा होनी थी, जहां उनको प्रेम प्राप्त होना था, वो ना प्राप्त होकर उनको दूसरी दिशा में भेजा जा रहा है।
जी।
सूरदास अब धीर धरही क्यों मरजात नहीं लाई। अब वो कह रहे हैं कि सूरदास जी के माध्यम से गोपियां कह रही हैं कि देखिए अब जब उद्धव आ गए हैं, वो अपना संदेश लेकर आए हैं, तो अब किसी और के सामने हम अपनी बात कैसे कहें। वो कहीं ना कहीं इस चीज को समझ रहे हैं कि प्रेम का जो प्रेम की जो प्रस्तुत करना है वो एक मर्यादा में रहकर करना है, श्री कृष्ण के सामने कर सकते हैं, लेकिन अपने अपने प्रेम की बात वो उद्धव को कैसे कहें। तो वही सूरदास के माध्यम से कहा है, सूरदास अब धीर धरई क्यों मर्याद ना दही, यानी कि अब हम मर्यादा को खोकर ही अपनी बात तुम तक कह पाएंगे। तो ये है हमारे दूसरा दोहा जो हम पद जो हम देख रहे हैं कि जिसमें उद्धव अपना संदेश लाकर कह रहे हैं और गोपियां उनको बता रहे हैं कि प्रेम में और अधिक अग्नि, आ, मतलब जब पता चलता है कि श्री कृष्ण नहीं आ रहे हैं तो उनको लगता है कि और अधिक आ, मतलब हृदय में अग्नि जागृत हो रही है और वो उद्धव को अपने मन की बात कैसे कहें।
जी। तो देखिए बच्चों, ये हिंदी साहित्य की कितनी खूबसूरत बात है कि जब हम पद्यों में आगे बढ़ते हैं और यहाँ सूरदास के पदों पर हम बात कर रहे हैं तो एक एक लाइन में, एक एक पंक्ति में जो है ना, एक एक शब्द का कितना सुंदर भाव छुपा है। और वहीं ये जो दृश्य जिसे हम पूरा आंखों के सामने इमेजिन कर सकते हैं, सोच सकते हैं उसे कि, अ, उद्धव जो है वो संदेश लेकर आए हैं श्री कृष्ण का गोपियों के पास कि मैं नहीं आ सका आपसे मिलने। तो ऐसे में सूरदास जी अपने आप को वहां पर, अ, मानते हुए कि अगर मैं उनकी व्यथा को रच पा रहा हूँ तो वो कुछ ऐसा महसूस कर रही होंगी।
बिल्कुल
तो बहुत खूबसूरत सर ये रचनाएं चल रही हैं, बहुत अच्छा लग रहा है इनके बारे में जानकर।
जी। अगला हम पद देखते हैं इसके साथ।
हमारे हरि हारिल की लकड़ी। अब आपने हारिल पक्षी के बारे में सुना होगा। एक पक्षी होता है जो एक लकड़ी को पकड़ के रखता है हमेशा, वो उसी को वो सहारा मानता है अपने जीवन को, मतलब शुरुआत से ही जीवन के एक लकड़ी को पकड़ के रखता है और उसी के सहारा मानते हुए अपना पूरा जीवन व्यतीत करता है। तो यहाँ पर सूरदास जी गोपियों के माध्यम से कह रही हैं जो कि श्री कृष्ण जो है हमारे लिए हारिल की लकड़ी के समान है। एक बार जो हमने उनको थाम लिया है तो अब हम उनके उनके साथ ही अपना जीवन व्यतीत करना पसंद करेंगे। आगे लिखते हैं, मन क्रम बचन नंद नंदन और यह दृढ़ करी पकड़ी। यानी अब वो कह रहे हैं कि नंद की जो नगरी के हैं, नंद नगरी से आए हुए जो हमारे हैं, उनके जो वचन हैं, मन क्रम वचन नंद नंदन और यह दृढ़ करी पकड़ी। अब जब हमने उनके जो मन की बात, मन के क्रम को पकड़ लिया है, उनके जो इस हारिल रूपी लकड़ी को पकड़ लिया है, तो वो हमारे मन में बस चुके हैं। अब उनको उस चीज से अलग हटाना बहुत ही कठिन कार्य है। आगे लिखते हैं, जागत सोवत स्वप्न दिवस निस कहना कहना जग करी। तो अब वो कह रही हैं कि जागते सोते स्वप्न में, दिन में, रात में, हर समय उनके हृदय में कहना कहना यानी कृष्ण कृष्ण ही आ, मतलब प्रस्तुत होते हैं हर जगह। हमेशा उनके हृदय में कृष्ण कृष्ण की ही बात आती रहती है। इसीलिए उन्होंने कहा, कहा है जागते सोते, यानी दिन में भी रात में भी जागते सोते, जब भी स्वप्न में भी, यहाँ तक कि स्वप्न की भी बात की है कि स्वप्न में भी वे कृष्ण को भी कृष्ण को ही पाते हैं। सुनत जोग जागत है ऐसो ज्यों करोई ककड़ी। अब वो कह रहे हैं कि ये जो योग का तुम संदेश लेके आए हो उद्धव, ये इस तरह के से है कि जिस तरह से ककड़ी कड़वी ककड़ी खाते ही हमारे हृदय में जो मुंह में जो रस जाता है कड़वा, उसी तरीके से तुम्हारा जो ये योग का संदेश है वो कड़वी ककड़ी की तरह समान प्रतीत हो रहा है। जैसे ही उसका हम सेवन करते हैं, जैसे ही वो हमें सुनाई देता है संदेश रूपी, तो हमें बहुत ही खराब प्रतीत होता है। उसके आगे लिखते हैं, सूतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी ना करी। यह तो सूर निहति ले सौंपो जिनके मन चकरी। अब वो कह रहे हैं कि जो ये विरह की पीड़ा है उसको दूर करने के लिए वो क्या कर सकते हैं। तो सूरदास जी के माध्यम से कह रहे हैं कि इस विरह को दूर उन लोगों के लिए क्या किया जा सकता है जिनका मन मन चंचल है। वो अपने हृदय की बात किसी और को बता सकते हैं, हम तो नहीं बता सकते हैं। तो यहाँ पर जो हृदय की बात है उस, उसको सूरदास ब्रज भाषा के माध्यम से इस तरीके से प्रस्तुत कर रहे हैं कि जो जिनका हृदय चंचल होता है वह अपने हृदय की बात दूसरे को बता सकते हैं, लेकिन हमारा हृदय चंचल नहीं है तो हम अपनी बात सिर्फ श्री कृष्ण को ही बता सकते हैं।
जी।
तो यहाँ पर श्री कृष्ण के बारे में एकदम स्पष्ट रूप से दिखाया है कि गोपियों का जो प्रेम है बिल्कुल सीधा श्री कृष्ण के लिए है। इसके आगे हम चौथा जो है पद वो देख लेते हैं।
हरि है राजनीति पढ़े आए। अब देखिए, क्योंकि श्री कृष्ण वृंदावन से चले गए हैं मथुरा अपने राजकाज को देखने, तो यहाँ पर गोपियां कह रही हैं कि हरि है राजनीति पढ़ आए। तो अब कह रहे हैं कि हरि जो है हमारे ईश्वर श्री कृष्ण, वो अब जो है वो राजनीति पढ़ के आ गए हैं, राजनीति अब उन्होंने पढ़ ली है, यानी कि वो एक व्यंग रूप से कह रहे हैं कि अब उन्होंने राजनीति को पढ़ लिया है।
हम्म।
समुझी बात कहत मधुकर के समाचार सब पाई। अब जो चित्रण है भ्रमर गीत का, जिस तरीके से हमने भ्रमर गीत को देखा है कि जो भंवरा है उसके माध्यम से उसको बात कहकर श्री कृष्ण तक बात पहुंचाने की बात कही गई है, तो वहीं सूरदास जी कहते हैं कि समुझी बात कहत मधुकर को, तो अब जो मधुकर यानी भंवरा है उसको गोपियां कह रही हैं कि देखो समाज, और जब गोपियों गोपियां कह रही हैं सूर भंवरे के माध्यम से श्री कृष्ण को, तो वहां पर हम देखते हैं कि वो सिर्फ भंवरे को नहीं कह रही हैं, वो अपनी बात को सभी को सुनाना चाह रही हैं। वो सिर्फ भंवरा एक माध्यम है कि आ, हम तो भंवरे को बता रहे हैं, हम किसी और को नहीं बता रहे हैं, लेकिन वो समाचार जो है वो सभी के सभी तक पहुंच रहा है। तो इसमें लिखते हैं कि एक अति चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए। तो अब कह रहे हैं कि सूरदास के माध्यम से गोपियां कह रही हैं कि पहले ही बहुत ही चतुर थे, अब तो उन्होंने गुरु ग्रंथ और पढ़ लिया है। यानी कि अब जो व्यंग की जो स्थिति है, वियोग में जो व्यंग कसा जा रहा है, आप देखिए कि कह रहे हैं कि एक तो चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए, यानी कि पहले ही बहुत ही चालाक हुआ करते थे श्री कृष्ण, पहले ही उनकी चालाकियां कम नहीं थी, जो अब उन्होंने गुरु ग्रंथ यानी कि गुरुओं से ग्रंथ और शिक्षा प्राप्त कर ली है तो और भी अधिक चतुर हो गए हैं। बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी, जो संदेश पठाए। अब देखिए उनकी बुद्धि के बारे में बोल रहे हैं कि अब जब इन्होंने इतना कुछ पढ़ लिया है, इस तरीके से उन्होंने ज्ञान प्राप्त कर लिया है, राजनीति पढ़ ली है, तो कह रहे हैं कि बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी जोग संदेश पठाए। अब देखिए उनकी बुद्धि किस तरीके की हो गई है। गोपियां कह रही हैं कि अब श्री कृष्ण की बुद्धि इस तरीके की हो गई कि अब हमें जो जोग यानी योग का संदेश भेज रहे हैं कि अब हम आ, उनकी प्रेम की भाव से अलग हटकर योग की तरफ जाएं। तो देखिए किस तरीके से श्री कृष्ण के बारे में गोपियों का जो संदेश है, जब उद्धव आ रहे हैं तो निश्चित रूप से कह रहे हैं कि अपना संदेश दे रहे हैं कि अब गोपियां जाएं, कृष्ण के प्रेम से हटकर योग और साधना की तरफ बढ़ें।
हम्म।
तो वहीं गोपियां भी कह रही हैं कि बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी जोग संदेश पठाए, यानी बहुत बड़ी बुद्धि हो गई उनकी, अब अब हमें योग का संदेश पढ़ाना चाह रहे हैं।
ऊधो भले लोग आगे के पर हित डोलत होए। तो अब वो कह रहे हैं कि उद्धव तुम हमारा संदेश लेके जाओ मथुरा श्री कृष्ण के बाद पास कि उनका जो हृदय है वो डोलेगा नहीं, यानी कि उनका जो प्रेम रूपी भाव है वो इधर उधर नहीं हटेगा, वो एक जगह जहाँ लग गया वो लग गया, क्योंकि उन्होंने पिछले पद में भी कहा कि उनका जो हृदय है हारिल की लकड़ी के समान हो गया है, कि एक बार जिससे प्रेम जुड़ गया तो उससे जुड़ गया, फिर उसी के साथ जीवन बीतेगा। उद्धव भले लोग आगे जाएँ पर हित, हाँ उन्होंने वही कहा कि मतलब आ, उनका जो हृदय है वो एक जगह स्थिर हो गया है, श्री कृष्ण के प्रेम में स्थिर हो गया है, अब वो इधर उधर डोलेगा नहीं। अब अपने मन फेर पाहिए, चलत जो होते चुराए। अब क्या है कि उनका हृदय जो है वो किसी, वो सिर्फ़ श्री कृष्ण के साथ चला गया है, अब उसे वापस लाना संभव नहीं है, क्योंकि जो उद्धव है वो कह रहे हैं कि योग के उसमें जाइए, तो यहाँ पे गोपियाँ कह रही हैं कि हमारा हृदय जो है वो श्री कृष्ण के साथ ही चला गया है, अब उसे वापस लाना संभव नहीं है, इसलिए क्योंकि वो एक बार जो चला गया, एक बार जो जब गोपियाँ उनकी हो गई हैं तो वो अब किसी योग के उस उस पे नहीं आ सकती हैं। ते क्यों अनीति करे आपुन जे और अनीति छुड़ाए, राजधर्म तो यही सूर जो प्रजा न जाही सताए। अब वो अब अब गोपियाँ यहाँ पर व्यंग करते हुए कह रही हैं कि देखिए अब जब श्री कृष्ण राजयोग के लिए गए हैं, यानी कि राजधर्म को निभाने के लिए गए हुए हैं, तो क्यों नहीं उनको राजधर्म ही निभाने दिया जाए, क्योंकि राजधर्म में ये कहा, ये क्योंकि राजधर्म का ये धर्म है कि वे अपने प्रजा की रक्षा करें, कैसे भी अपनी प्रजा को मतलब सुरक्षित संरक्षित रखें।
हम्म।
तो वही गोपियाँ उन पे व्यंग कसते हुए कह रही हैं कि जब श्री कृष्ण राजयोग के लिए राजधर्म को की रक्षा के लिए गए हैं तो क्यों नहीं वो हमारे लिए भी आ, मतलब जो राजधर्म है उसको अपनाते हैं। ते क्यों अनीति करें आपुन जे और अनीति पढ़ाएँ। वो कह रहे हैं कि दूसरों के लिए नीति कर रहे हैं, दूसरों की भला भलाई के लिए वो राजधर्म का पालन करने के लिए चले गए हैं और हमारे लिए क्यों नहीं रुके यहाँ पर। तो ये जो वर्णन है श्री कृष्ण के माध्यम, श्री कृष्ण के लिए गोपियों के माध्यम से सूरदास का, तो इसमें हम पाते हैं कि विरह की जो पीड़ा है वो गोपियों के शब्दों में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है कि किस तरीके से विरह में डूबी हुई गोपियां अपने आप को व्यक्त कर रही हैं और हृदय में, हृदय की जो अग्नि है उसको शांत करने के लिए नहीं बल्कि हृदय की अग्नि को जगाए रखना चाह रही हैं कि निश्चित रूप से अब जो समय बीत गया है वो बीत गया है, अब एक बार जो मेरा हृदय श्री कृष्ण के साथ चला गया तो वहीं रहेगा, अब उसको योग में नहीं लगाया जा सकता है।
जी। बिल्कुल। जी।
तो ये हमारे पद हैं जिनको हम ब्रज भाषा के माध्यम से सूरदास ने प्रस्तुत किया, जिसमें वियोग श्रृंगार का बहुत ही अच्छा चित्रण है भ्रमर गीत के माध्यम से।
जी, अति सुंदर व्याख्या और अति सुंदर वर्णन इस सूरदास के पदों में हमने देखा। कक्षा 10 के बच्चों के लिए हिंदी का सत्र था और शुरुआत में जैसे कि सर ने हमें साहित्य से भी परिचित कराया, रसों से जो रस के जो सूरदास के पदों में जो रस मिलता है, जो उस भक्ति काल के रस थे उनसे भी जो हमें परिचित कराया। और यहाँ इन शब्दों में, इन पंक्तियों में एक एक शब्द का इतनी सुंदर अर्थ है, व्याख्या है। और जो उद्धव आए हैं अपना मन लेकर, कृष्ण जी का संदेश लेकर, वहीं दूसरी ओर गोपियों का व्याख्यान सुनिए, वो तंज कस रही हैं, अपने मन की बात कह रही हैं और ये सब सूरदास की रचनाओं में देखने को मिलता है। और सर यहाँ पर मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी कि आपने इतने सरल शब्दों में जो है ना इन पदों को व्याख्यात किया है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। नमस्कार। तो हमारे साथ सर आशीष कुमार जी हैं जो कि एक्स जेपीएफ हैं, हमारे department of education and languages से और NCERT के विभाग से हैं सर, और उन्होंने कितना सुंदर व्याख्यान जो है आज प्रस्तुत किया है। आप सभी कुछ मिनटों में हमारे दूसरे एक लाइव इंटरैक्टिव सेशन के साथ भी जरूर जुड़िएगा जो कि कक्षा 10 के बच्चों के लिए रहेगा साइंस का, जिसमें हम पढ़ने जाएंगे chapter 5 life process and nutrition. So आप यूं ही CIET NCERT के सभी लाइव सत्रों के साथ बने रहे। मैं सृजन राजपूत आपसे चाहूंगी अनुमति। नमस्कार।